संजय उवाच। आपका नाम संजय है लेकिन उवाच करेंगे विनय जी।
ये वो क्षण है जब हमने स्त्रीणता त्यागी, पूर्वजों के कीर्तिवान पौरुष के पथ पर चले। इसकी पृष्ठभूमि यह है कि राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद के विवाद को निपटाने के लिए सबसे जो गंभीर प्रयास किया था वो चंद्रशेखर सरकार ने किया था। और इस भूमि परिसर में कुछ जगह ऐसी थी जो राम जन्मभूमि न्यास ने खरीदी थी। कुंभ के मेले में घोषणा हो गई कि हम अब भूमि पूजन करेंगे, 6 दिसंबर दिन तय कर दिया। सरकार चंद्रशेखर जी ने सारा पूरे क्षेत्र का अधिग्रहण कर लिया और तय किया कि अब इसके, इसको बड़े स्पीड से और एक एडिशनल सेक्रेटरी को इसी कार्य में लगाया गया कि आपको सुलझाना है। दोनों से पक्षों से, राम जन्मभूमि न्यास और बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी से कि आप अपने अपने दावे दीजिए, दोनों ने दावे दिए, उनके फोटोकॉपी करा के एक दूसरे को दे दी गई। और राम जन्मभूमि न्यास ने जो बाबरी मस्जिद वालों ने कागज दिए थे उसमें से चार पन्ने अपने पक्ष में टांग दिए कि ये हमारी बात कहते हैं, हमारा पक्ष पुष्ट करते हैं। इस क्षण में ऐसा होने के बाद वामपंथी इतिहासकार इसमें कूद पड़े या पहले, और इस पर यह तर्क दिए जाने लगे जो अभी ये सुशील जी कह रहे थे कि पहले ये सिद्ध करिए कि राम जन्मभूमि ये है, यही इसी जगह पर जन्म हुआ था, इसी जगह भगवती उनकी माँ ने उनको कौशल्या ने जन्म दिया था। ये सारी बेहूदगी फैलाने लगे और राम तो काल्पनिक चरित्र हैं। जी आप, आपका माइक म्यूट है।
उससे पहले यह सिद्ध कीजिए कि राम थे भी या कि नहीं थे।
हाँ, काल्पनिक चरित्र, ये सारी बदतमीजियां की। उसके बाद बाबरी मस्जिद वाले बैकआउट कर गए। अब सिचुएशन ये थी कि राम जन्मभूमि न्यास घोषणा कर चुका है कि हम का, कार सेवा करेंगे और जमीन सरकार ने अधिकृत कर ली, तो राम जन्मभूमि मंदिर न्यास ने हाई कोर्ट में अपील की कि जो हमारी परचेज की हुई जमीन है ये हमें लौटा दी जाए, हम यहां भूमि पूजा कर लेंगे। एक मंदिर की, एक मकान की छत पर मंच बनाया गया जिसमें आडवाणी जी और वगैरह वगैरह सारे ही थे, किस किस का नाम लें। वहां से भाषण हो रहे थे और लोग सब एकत्र हुए और तय ये किया गया कि नाक बचाने के लिए कि हम अयोध्या ये सरयू तक जाएंगे दो दो की कतार में और वहां से जल और रेत लेकर आएंगे। और सबसे आगे आंध्र के कार्यकर्ता थे, बड़े जोर शोर से नारे लगा रहे थे, ढेरों स्त्रियां आई थी, लड़कियां बहुत थी, सब गए, लौट कर आए।
इतनी भीड़ थी वहाँ पर कि यहाँ का जो जत्थे थे वो अपनी जगह से हिले नहीं और वो लौट के फिर आ गए। उनको फिर लाइन में लगा दिया गया कि दोबारा लेकर आइए और यहाँ से बवाल शुरू हुआ। एकदम से लोग मचल उठे कि बेवकूफ़ बना रखा है। आपको ध्यान होगा, इससे पहले दो बार भूमि पूजन हो चुका था। जैसे अभी नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री शिला भूमि पूजन करने गए, मगर ये भूमि पूजन तो कॉमर्शियल चौपाल पहले कर चुके हैं। कितनी बार भूमि पूजन होगा? ये तो पहले भी हो चुका है। तो लोग मचल उठे। संगठन के विश्व हिंदू परिषद के इत्यादि के लोगों ने ठंडा करने की कोशिश की, लोग बिगड़ उठे। मेरा संदेह है और आज मैं कह सकता हूँ ये बात, मैं अभी तक अवॉइड करता रहा हूँ, चूँकि उन लोगों ने अपनी शर्ट उतारी हुई थी, उनकी खाकी पैंट थी और जूते लाल थे, इससे पता लगता है वो पीएसी के लोग थे। तो जो बैरिकेड से चारों तरफ़ लोहे के, उन्होंने वो उठ खाड़े और जिस तरह से किले की दीवार तोड़ने के लिए, दरवाज़ा तोड़ने के लिए हूल मारते थे पहले पेड़ों की और भारी भरकम चीज़ों की, इन्होंने हूल मारी, उससे कुछ मट्टी उखड़ी, फिर मारी तो एक खप्पा उखड़ा, बस फिर तो रास्ता मिल गया। एक तरफ़ से लोग टूट पड़े। सारे लोग प्रयास कर रहे थे, बड़े पैमाने पर यह बात हो रही थी कि आप नीचे उतर आइए, शपथ दिला रहे थे, कार्यकर्ता लगे हुए थे, परिषद के लोग, मगर लोग कोई सुन के राज़ी नहीं था, कोई मान के राज़ी नहीं था और तड़ातड़ तड़ातड़ बिल्कुल, मतलब स्थिति ये थी कि किसी को होश ही नहीं था कि कोई क्या कह रहा है। सबके अंदर एक ज्वार था, ये एक बिल्कुल सुनामी थी पौरुष की, धर्म की। लगातार लोग कर रहे थे और किसी के रोके नहीं रुक सकते थे किसी स्थिति में। अच्छा, उधर सरकार की तरफ़ से स्थिति क्या थी कि उन्होंने सीधे ये कह दिया कल्याण सिंह जी ने कि गोली नहीं चलेगी, इसके अलावा जो किया जा सके। तो वहाँ के डीएम ने कहा कि मार खानी है मैंने वहाँ जाके, मैं बोलूँगा तो हड्डी पसली तोड़ देंगे लोग मेरी, ये पुलिस वाले ही मार डालेंगे, मनस्थिति ये है। प्रशासन, राज्य कोई भी सुन के राज़ी नहीं था। ये मारतुली वगैरह जो का, तीन पाँच कर रहे थे, इनकी भी अच्छी अच्छी बढ़िया ठुकाई हुई थी, इन सब लोगों को पीटा गया था जो वो बड़े कैमरे ले लेके घूम रहे थे, जिन्होंने आप देखेंगे कि उस सारी शौर्य गाथा के निकट के फ़ोटो उपलब्ध नहीं है, वो दूर से छतों से जिन्होंने ले लिए ले लिए, पास से किसी को लोगों ने तुरंत सब कैमरे में छीन छान के बराबर कर दिया कि इसका रिकॉर्ड नहीं लेना। और <clears throat> ये सब हुआ। वहाँ जो मूर्तियाँ रखी थी उन मूर्तियों को उठाकर कार सेवकपुरम ले जाया गया। ये शाम होते होते सब ढेर कर दिया गया। मगर यहाँ एक जो गंभीर बात है वो मैं आपसे निवेदन करूँ, आप चाहेंगे तो इसको सर्च कर सकेंगे, नेट पे मिल जाएँगे। इस इस आंदोलन के जो प्रणेता थे, शुरू के लोग थे, जिन्होंने बड़ा परिश्रम किया, भागा दौड़ी की और जो मुकदमा लड़ रहे थे, महंत रामचंद्र दास एक पक्ष थे, दूसरा पक्ष हाशिम अंसारी था।
हाशिम अंसारी और रामचंद्र दास के एक दूसरे को गले लगाने के बिल्कुल ऐसे जैसे गणेश जी चूहे को पकड़ दे, ऐसे फ़ोटो मिलते हैं। इसके बयान हैं, उल्लेख हैं दसों कि रामचंद्र दास अपने साथ हाशिम अंसारी को एक रिक्शे या तांगे में बैठाकर कोर्ट ले जाते थे मुकदमे के लिए। महंत रामचंद्र दास को जो उनके आराध्य की उपासना करने से रोक रहा है, खड्ग जब काम कर सकती थी कर लिया, सैतालीस के बाद इतने सक्षम नहीं थे तो कोर्ट का सहारा लिया। जो हमें रोक रहा है हमारे आराध्य के दर्शन करने से, पूजा करने से, हम उसको गले लगा रहे हैं। जो सुशील जी ये बात कह रहे हैं कि 370 हटने का उत्सव नहीं मनाना, ये स्त्रीण मानसिकता कहाँ ले जाएगी हमको? सामान्य रूप से समझने की बात है, अपने शत्रु को पहचानिए। उस मानसिकता को समझे बगैर आप इसमें बदलाव कैसे लाएँगे? जो लगातार ये काम करती आ रही है, कोई आज से नहीं हुआ। ये सर विद्या पॉल ने ये कहा है कि भारतीयों को, उन्होंने हम नहीं कहा, वो भारत के मूल के थे मगर भारतीय नहीं थे। उन्होंने कहा कि भारतीयों को स्पेन की तरह अपने इतिहास का पुनर्लेखन करना चाहिए। स्पेन ने क्या किया था? उनका जो कैथेड्रल था उसको स्पेन जब इस्लाम ने जीता तो सबसे पहले उस कैथेड्रल को गिरा के वहाँ मस्जिद बनाई। स्पेन के लोगों ने जीतते ही सबसे पहला काम किया, उस मस्जिद को ध्वस्त करके दोबारा चर्च बनाया। वही चर्च जिसे हगिया सोफिया अब वापस इन्होंने तुर्की वालों ने, सॉरी तुर्की, तुर्की मैं गलत संदर्भ दे गया, तो उन्होंने उसको तोड़ के वापस चर्च बनाया। ये कोई पहली घटना नहीं है। अभी जो तुर्की में हुआ है कि जो चर्च था उसको तोड़कर वापस मस्जिद बना दी गई। ये सामान्य इस्लामी व्यवहार है। वो अपने आप को ये मानते हैं कि जो सही जीवन दर्शन है वो उन्हीं के पास है और उससे इतर जो कुछ भी है वो त्याज्य नहीं है, उसको नष्ट कर दिया जाना चाहिए, उनको मानने वालों को जान से मार दिया जाना चाहिए, उन्हें कत्ल कर दिया जाना चाहिए। आप इस मानसिकता के साथ मुस्कुरा के कैसे चलेंगे? अपने कृपया ध्यान कीजिए, एक शब्द है सिंहावलोकन। सिंहावलोकन जैसे सिंह गर्दन फेर के पीछे देखता है। अपने इतिहास को देखिए। आप हमारे पराक्रमी पूर्वजों ने संसार को ज्ञान दिया है। ज्ञान इसलिए नहीं कहलाते थे हम, सारे सारे ज्ञान का केंद्र भारत इसलिए कहलाता था कि हमारे पास सबसे बड़े विश्वविद्यालय थे। पहले विश्वविद्यालय विश्व में बने ही भारत में हैं, मगर उन विश्वविद्यालयों की रक्षा के लिए खड्ग सदैव तैनात रहती थी। उस खड्ग को छोड़ देने का परिणाम हुआ।
और ये कोई बड़ी बात नहीं है। बंधे बकरे काट लेना, गरीबों को मार लेना, जिनके पास कुछ नहीं है, बौद्ध भिक्षुओं को काट डालना, ये तो कोई बात नहीं। ताल ठोकने का नंबर आ था ना इकहत्तर में, सारी तीस मार खाई निकल गई। तिरानवे हज़ार तो एक जगह के हैं कुल मिला के वो एक लाख से ऊपर सैनिकों का आत्मसमर्पण हुआ। जनरल सुबेग सिंह, नाम सुना होगा आप लोगों ने, उन्होंने कहा था कि इस, ये लोग मुझे दे दो, बंगालियों को सौंप देते हैं, वो सीधा कर देंगे। नहीं, इस पर तो जिनेवा फलाना लगेगा, नहीं हम तो इन्हें बिरयानी खिलाएँगे, इन्हें गले लगाएँगे। भारतीय सैनिक बरामदों में सो रहे हैं, उनके लिए कमरे दिए गए। अपने शत्रु के प्रति ये जो मिथ्या एक बिल्कुल ही बेतुका स्नेह है, ये शत्रु का दर्प बढ़ाता है, उसको एहसास कराता है कि ये जीतने वाला गधा है। हम हार कर भी इसके बादशाह हैं, हम राजा हैं इसके। इस मानसिकता से बाहर आइए। जब तक ये नहीं करेंगे तब तक बदलाव नहीं आएगा। और बदलाव कैसे आना है? आखिर इस सारी समस्या का जो हमारी मूल धरती है उसका समाधान करना है कि नहीं? बहुत बड़े पैमाने पर विश्वास कीजिए, मैं संपर्क में हूँ मुर्तदों के, जिन्होंने इस्लाम त्याग दिया है। भारत में बहुत हैं, अमेरिका में बहुत हैं, पाकिस्तान में बहुत हैं, ईरान में बहुत हैं। इन लोगों को प्रश्रय दीजिए, इनके कंधे ठोकिए, इन्हें मज़बूत कीजिए। इस्लाम की समस्या का समाधान यह है, उस हाशिम अंसारी को मुकदमे में ले जाना नहीं है। हाशिम अंसारी को एहसास कराना है कि तूने मुकदमे में कोर्ट में पैर रखे तो यहीं टांगे छांट देंगे तेरी। जब तक वीरता नहीं करेंगे, पौरुष नहीं करेंगे, कैसे बदलाव आएगा? चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वो संगठन हो, इस बात को ध्यान रखें। ये ऐतिहासिक वैचारिक समस्या है और उस वैचारिक समस्या के सामने ताल ठोके बिना कुछ नहीं होने वाला। छह दिसंबर को ताल ठोकी, उसका परिणाम आया कि वो धरती साफ़ हुई, वहाँ से सारे प्रमाण निकले, कोर्ट में मुकदमा चला और संजीदा मुकदमा चला है। हाई कोर्ट की निगरानी में हुआ है कि जितने लोग वहाँ खुदाई करेंगे मजदूर, उसमें आधे मुसलमान होंगे, जितने अधिकारी होंगे, खान के नेतृत्व में हुआ कि अधिकारी मुसलमान होंगे, जिससे कोई मिश्रण न किया जा सके, कुछ झूठ ना बोला जा सके। उन सबकी रिपोर्ट है कि यहां मंदिर है, मगर वो निकला कैसे? निकला इससे कि बाबरी ढांचा नहीं, बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ। क्योंकि मेरे मंदिर पर बनाई गई थी वो मस्जिद थी, वो ढांचा नहीं था। मर्द की तरह बात कीजिए, इसमें स्त्रीणता नहीं चाहिए। तो उसका परिणाम आया, हम सत्य प्रकट कर पाए, और यही मार्ग बाकी सबका है। क्योंकि ये तो इंच इंच की लड़ाई है, आप धकेलेंगे पीछे हटेंगे, फिर वो गुर्राएँगे, फिर धकेलिए, फिर पीछे हटेंगे। और समाज इसके लिए मुसलमान को जिम्मेदार मत मानिएगा, मुसलमान इसमें सम्मिलित नहीं है।
मुझे आज एक मुसलमान ने बधाई दी है छह दिसंबर की, फ़ोन करके। बोले, कंटक तो कटा, आपकी चीज़ है, आपको मिलनी चाहिए तो हमारी तो चालीस हज़ार है, वो सब चाहिए, मगर लगातार दबाव लगातार दबाव, ये पीछे हटकर कमज़ोरी से बात करने से नहीं होगा कि छह दिसंबर नहीं मनाना है और 370 पे नहीं करना है और फलाना नहीं करना, आखिर लेना क्या है? ये इस चिंतन की जो विचारधारा को संभालने या दबाव या रास्ते पर लाने वाले या इस मुसलमानों को इस्लामी बनाने वाला जो समूह है, उस समूह पर दबाव तो बनाना पड़ेगा। यदि आप नहीं बनाएँगे तो बात नहीं बनने वाली, किसी सूरत बात नहीं बनने वाली। आप कल्पना करें कि जब लौट रहे थे, जिस ट्रेन, ये ट्रेन सीधी लखनऊ आकर रुकी थी, जो ठेले वाले थे, टूट पड़े कि पूड़ियाँ खाइए, खाली पेट मत जाइए। वो गरीब जो दिन भर में सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए की सेल करता है, वो सारी चीज़ें लुटा रहा है। जिसके पास जो है वो जो कि कार से वो की ट्रेन भरी हुई आ रही थी, जिसके पास जो था, जो बस का था, वो दे रहा था। सारे समाज में ये था, मगर नेतृत्व वो दिल्ली पहुँच के कहता है कि ये मेरे जीवन का सबसे काला दिन है। तो आप क्या सोच के ये आंदोलन चला रहे थे? ये जीवन का काला दिन है तो उजला दिन क्या होता कि वहाँ एक आध जगह और बन जाती, तब उजला दिन होता। ये जो वैचारिक विभ्रम है कि हाथ पैर फूल जाते हैं, ये बड़ी गड़बड़ है। मैं एक घटना आपको थोड़ा समय और ले सकता हूँ, इससे विषय अंतर होगा, मगर बात करूँ?
गुंबद तो ठीक से गिराया ही नहीं। गुंबद तो ठीक से गिराइए, हम तो सब वो क्षण सुनने के लिए आतुर बैठे हैं। आपने, मैंने आपको आपको निवेदन किया था कि इधर उधर की बात न कर, ये बता कि कारवां गिरा
जी, आया।
कि गुंबद कैसे गिरा?
कैसे?
जी जी जी, वही वही जो क्रिया थी, वो जो जो बल्लियाँ लगी हुई
गुंबद कैसे गिरा, ये बताइए।
ये बता कि गुंबद कैसे गिरा?
थी लोहे के बैरिकेड से, हाँ, बैरिकेड जब मारी तो वो जो जर्जर इमारत थी सैकड़ों साल की, वो साइड से उसकी जो दीवार थी वो ढह गई। ढहते ही गुंबद टेढ़ा हुआ वो नीचे आ पड़ा। कई कार्यकर्ता चोट खाए उसमें। अब वो गिरा तो ये बात लोगों के ध्यान में थी कि इसको तोड़ के कितना मुश्किल काम था। वहाँ से मीलों दूर सरयू थी, वहाँ के सारे ईंटें पत्थर उठा के नदी में डालो, इस जगह को साफ करना है। उसी में लगातार चूँकि एक के ऊपर एक टिका हुआ था और एक दीवार गिरते ही वो नीचे आया और बाकी नीचे आए और तड़ा तड़ा ये सब गिरते चले गए। और जो नेतृत्व था जिसने ये कार्य करना था वो तो तब भी रोक रहा था, मगर एक बार जब टूटने लगा तब उसकी भी समझ में आ गया कि अब ये नियंत्रण से बाहर है, ये तो विजय दिवस मन के ही रहेगा, हो के ही रहेगा। तुम कितनी कस्में खिला लो, कितना ऐसे काला दिन बता लो, जो चाहे कर लो, अंत तो अच्छा जो परिणाम आना है वो या नहीं है।
समाज एकदम से पौरुषवान बन गया और अयोध्या के जो स्थानीय नागरिक थे, क्योंकि नब्बे की याद ताजा थी कि पुलिस आई थी, मिलिट्री आई थी, सॉरी सीआरपीएफ और इन लोग आए थे, इन्होंने गोलियाँ चलाई थी। लोगों ने अपने घर के सामान, पेड़, दरवाजे तोड़ तोड़ के सड़कों पे इकट्ठे कर दिए कि गाड़ी पुलिस के न निकल पाए, कोई अंदर न घुस पाए। इसके लिए नगर के लोग इतने चौकन्ने थे, कुछ हो जाए, लोगों ने पेड़ काट काट के डाल दी है सड़कों पर कि किसी तरह से कुछ ना हो जाए। उस उत्साह का वो उन्होंने सही शब्द कहा सुशील जी ने, ये अनिर्वचनीय घटना थी। कल्पना नहीं कर सकते कि मतलब जैसे कुंडलनी जागरण होता है कि रीढ़ की हड्डी में इतनी ऊर्जा, इतनी सनसनी कि बिल्कुल उसे व्यक्त नहीं कर सकते थे। रोना हंसना एक साथ हो रहा था, आँसू झार धार बह रही थी। इस दृश्य के साक्षी थे कि इतिहास का हम करेक्शन कर पा रहे हैं। वो व्यक्ति जो बिल्कुल गाँव से आया था, वो भी उसी जिजीविषा से, उसी पौरुष के साथ, उसी आग्रह के साथ टूट रहा था, लग रहा था कैसे हो जाए मैं इस, इसमें अपना हिस्सा बना लूँ, अपने अपने हिस्से का कुछ काम कर। अद्भुत वो घटना थी, अद्भुत घटना थी। और उस घटना ने भारत को ही नहीं विश्व भर को दिशा दी। आप कल्पना करें एक यहूदी अपनी वेलिंग वॉल के लिए क्या करेगा, यही तो है उसकी भी दृष्टि में है, और कोई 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 और तरीका नहीं है। क्योंकि आप तर्क नहीं सुनेंगे, आप तथ्य नहीं मानेंगे, आप इतिहास नहीं मानेंगे, आप पूछेंगे राम इसी घट इसी जगह पैदा हुए कि नहीं, पहले इसके प्रमाण लाओ, तो फिर साहब इसका प्रमाण तो यही है और कोई प्रमाण नहीं है। नहीं सुनाएँगे हम समझाते हैं, हम सिखाते हैं आपको, यही प्रमाण हो।
बिल्कुल, आप समझावन लाल से अच्छा कोई प्रमाण नहीं होता है। जब समझावन लाल
बिल्कुल बिल्कुल।
जब समझावन लाल हाथ में आते हैं तो सब समझ में आ जाता है। देखिए।